जन्नत की मिट्टी। एक पापी इंसान मरते वक्त बहुत दुख और पीड़ा भोग रहा था। लोग वहां काफी संख्या में इकट्ठे हो गए। वहीं पर एक महापुरुष आ गए। पास खड़े लोगों ने महापुरुष से पूछा कि आप इसका कोई उपाय बताएं जिससे यह पीड़ा से मुक्त होकर प्राण त्याग दे और ज्यादा पीड़ा न भोगे। महापुरुष ने बताया कि अगर जन्नत की मिट्टी लाकर इसको तिलक किया जाए तो ये पीड़ा से मुक्त हो जाएगा। ये सुनकर सभी चुप हो गए। अब जन्नत की मिट्टी कहाँ से और कैसे लाएं? महापुरुष की बात सुनकर एक छोटा सा बच्चा दौड़ा दौड़ा गया और थोड़ी देर बाद एक मुट्ठी मिट्टी लेकर आया और बोला, ये लो जन्नत की मिट्टी, इसे तिलक कर दो। बच्चे की बात सुनकर एक आदमी ने मिट्टी लेकर उस आदमी को जैसे ही तिलक किया, कुछ ही क्षण में वो आदमी पीड़ा से एकदम मुक्त हो गया। ये चमत्कार देखकर सब हैरान थे, क्योंकि जन्नत की मिट्टी कोई कैसे ला सकता है, और वो भी एक छोटा सा बच्चा हो ही नहीं सकता। महापुरुष ने बच्चे से पूछा, बेटा ये मिट्टी तुम कहाँ से लेकर आए हो? पृथ्वी लोक पे कौन सा जन्नत है जहाँ से तुम कुछ ही पल में ये मिट्टी ले आए? लड़का बोला, बाबा जी एक दिन हमारे स्कूल की टीचर ने बताया था कि माँ के चरणों में सबसे बड़ा जन्नत है, उसके चरणों की धूल से बढ़कर दूसरा कोई जन्नत नहीं, इसलिए मैं ये मिट्टी अपनी माँ के चरणों के नीचे से लेकर आया हूँ। बच्चे मुंह से ये बात सुनकर महापुरुष बोले, बिल्कुल बेटे, माँ के चरणों से बढ़कर इस जहां में दूसरा कोई जन्नत नहीं, और जिस औलाद की वजह से माँ की आंखों में आंसू आए, ऐसी औलाद को नरक इस जहां में ही भोगना पड़ता है। इसलिए अगर आप चाहे कितनी भी तरक्की कर ले, कितना भी रूपा पैसा जमा कर ले, आसमां की ऊंचाइयों को क्यों ना छू ले, जब तक आपकी वजह से माँ खुश नहीं है तब तक वो भगवान भी आपसे खुश नहीं होगा। कोई भी दान, पुण्य और तीर्थ करने का फल आपको नहीं मिलेगा। आशा करती हूँ आपको यह कहानी पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने Nutan Kahaniyan चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करने का कष्ट करें।